Bigg Boss OTT season दो के विजेता एलविश यादव ने BIG BOSS का पिछले सत्रह साल का रिकॉर्ड तोड़कर इतिहास रच दिया है। एलविश BIG BOSS जीतने वाले पहले WILDCARD कंटेस्टेंट है और ऐसा BIG BOSS के इतिहास में पहली बार हुआ है। ग्रैंड फिनाले के बाद एलविश ने एक विशेष बातचीत के दौरान अपने और अभिषेक मल्हान के साथ चले अपने भाईचारे के बारे में बताया। साथ ही इतिहास रचने के बारे में टिप्पणी करते हुए एलविश ने कहा, शो के अंत ने साबित कर दिया है कि शो के अंदर बिताए दिनों की संख्या की तुलना में इम्पैक्ट बहुत महत्वपूर्ण है। आप कितने दिन काट रहे हो महत्वपूर्ण नहीं है, आप कितने दिन जी रहे हो वो महत्वपूर्ण है। जब उनसे उनकी मां के साथ भावनात्मक मुलाकात के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा, मेरी मां मेरी सबसे कमजोर कड़ी है। घर के अंदर मैं जब भी भावुक हुआ हूं तो अपनी मां के कारण ही हुआ हूं। फैमिली वीक के दौरान मेरे पिता शो में आए थे, लेकिन आज के लिए फिनाले में मेरी मां भी आए और यह मेरे लिए बहुत भावुक पल था। अगर मैं ना भी जीतता तो भी वे मेरे लिए खुश होते कि आखिरकार हम इतने लंबे अंतराल के बाद एक दूसरे से मिले। इतने लंबे अंतराल के बाद एक दूसरे से मिलने का एहसास मैं शब्दों में बयां नहीं कर सकता। दबंग स्टार के साथ अपने प्यार और नफरत के रिश्ते के बारे में पूछे जाने पर एलविश ने कहा, मैंने सलमान खान के लिए जो रोस्टिंग वीडियो बनाए थे वे 2020 के थे। मैंने उन्हें तीन साल पहले बनाया था। उसके बाद मैंने खुद को बहुत बदल लिया है। कंटेंट जो मैं बनाता था उसमें भी बहुत सारे बदलाव हुए हैं और वह अकेले नहीं थे जिन्हें मैंने भुनाया था। मैंने कई अन्य लोगों को भी बनाया था। सलमान सर के प्रति मेरा दृष्टिकोण, रवैया भी बदल गया है क्योंकि उन्होंने मुझे मेरी गलतियों के बारे में समझाया था वीकेंड का वार पर, एक बड़े भाई की तरह, और अच्छी चीज़ समझी। उनको शायद पता भी हो कि मैंने उन्हें रोस्ट किया, लेकिन फिर भी वो चीज़ को वो भुला के उन्हें इतना बड़ा दिखाया, वो चीज़ बहुत अच्छी लगी। भविष्य में इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।